पाँच राज्यों में चुनाव के बाद जिसका डर था वही हुआ। अब आम लोगों को डबल झटका लगा है। वो इसलिए कि पेट्रोल-डीजल के दामों में बढ़ोतरी के साथ-साथ घरेलू LPG सिलेंडर के दाम भी महंगे हो गए हैं। पेट्रोल-डीजल के साथ LPG सिलेंडर में कितने रुपए की बढ़ोतरी हुई है उसके बारे में बात करेंगे और साथ ही आपको ये भी बताएंगे कि आखिर क्यों पेट्रोल-डीजल के दामों में बढ़ोतरी होती है। तो चलिए इसको विस्तार से समझते हैं और कितना पेट्रोल-डीजल का दाम बढ़ा है ये भी समझते हैं। राष्ट्रीय स्तर पर पेट्रोल और डीजल के दाम 80 पैसे प्रति लीटर बढ़ाया गया है। राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली में 22 मार्च 2022 को पेट्रोल की कीमत पंचानवे रुपये इकतालीस पैसे प्रति लीटर से बढ़कर छियानवे रुपये इक्कीस पैसे हो गई है, जबकि डीजल का दाम छियासी रुपये सड़सठ रुपये प्रति लीटर से महंगा होकर अब सतासी रुपये सैंतालीस पैसे प्रति लीटर हो गया है। राष्ट्रीय स्तर पर पेट्रोल और डीजल के भाव ऐसे समय में बढ़ाए गए हैं जब इंटरनेशनल मार्केट में Brent Oil का भाव गिरावट के साथ 100 डॉलर प्रति बैरल पर आ गया है। आपको बता दें कि रूस यूक्रेन तनाव के बाद कच्चे तेल का भाव 130 डॉलर प्रति बैरल के पार पहुंच गया था। उस समय विधानसभा चुनाव के बीच भारतीय बाजार में पेट्रोल-डीजल की कीमतों में बढ़ोतरी नहीं हुई थी। भारतीय पेट्रोलियम विपणन कंपनी इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन यानी IOCL के लेटेस्ट अपडेट के मुताबिक देश की आर्थिक राजधानी मुंबई में 22 मार्च 2022 को पेट्रोल के रेट में एक सौ नौ रुपये अंठावन पैसे प्रति लीटर से बढ़कर एक सौ दस रुपये बिरासी पैसे प्रति लीटर जा पहुंचा है, जबकि डीजल की कीमतें पंचानवे रुपये प्रति लीटर पहुंच गई है, जो चार महीने से अधिक समय से चौरानवे रुपये चौदह पैसे प्रति लीटर बिक रहा था। अब आपको बताते हैं कि 22 मार्च को महानगरों में पेट्रोल-डीजल का दाम कितना है। दिल्ली की अगर बात करें तो दिल्ली में पेट्रोल छियानवे रुपये इक्कीस पैसे प्रति लीटर और डीजल सतासी रुपये सैंतालीस पैसे प्रति लीटर बिक रहा है। मुंबई में पेट्रोल एक सौ दस रुपये बिरासी पैसे प्रति लीटर और डीजल पंचानवे रुपये प्रति लीटर बिक रहा है। चेन्नई में पेट्रोल एक सौ नौ रुपये छह पैसे प्रति लीटर और डीजल बिरानवे रुपये उन्नीस पैसे प्रति लीटर बिक रहा है। वहीं कोलकाता में पेट्रोल एक सौ पाँच रुपये इक्यानवे पैसे प्रति लीटर और डीजल नब्बे रुपये बासठ पैसे प्रति लीटर बिक रहा है। आपको बता दें कि राज्य स्तर पर वाहन ईंधन पर लगने वाले VAT यानी VAT की अलग दरों की वजह से विभिन्न शहरों में पेट्रोल-डीजल की कीमतें अलग-अलग होती है। 3 नवंबर 2021 को केंद्र सरकार द्वारा पेट्रोल-डीजल पर एक्साइज ड्यूटी घटाए जाने के बाद से पेट्रोल-डीजल की कीमतें स्थिर थीं। बिहार, राजस्थान, मध्य प्रदेश समेत कई राज्यों में पेट्रोल 100 रुपये प्रति लीटर से अधिक रेट पर अभी बिक रहा है।
इसके अलावा सरकारी oil marketing company Indian Oil Corporation ने 22 मार्च को LPG के दाम में भी बढ़ोतरी करते हुए 50 रुपया महंगा कर दिया है। इससे जनता की रसोई का बजट और बढ़ जाएगा और इससे बड़ा असर भी सामने आएगा। आपको बता दें कि ये LPG के दाम में इजाफा अक्टूबर 2021 के बाद पहली बार हुआ है। हालांकि बिना सब्सिडी वाले गैस सिलेंडर के दाम इस दौरान बढ़ रहे हैं, लेकिन घरेलू LPG सिलेंडर के दाम में इजाफा नहीं किया गया था। आखिरी बार घरेलू LPG सिलेंडर के दाम 6 अक्टूबर 2021 को बढ़ाए गए थे। तो अब जानते हैं कि कितनी महंगी हुई है LPG सिलेंडर के दाम। पचास रुपए की बढ़ोतरी के साथ दिल्ली में प्रति चौदह दशमलव दो किलोग्राम वाले सिलेंडर के अब नौ सौ उनचास रुपये पचास पैसे हो गए हैं। कोलकाता में गैस सिलेंडर अब नौ सौ छिहत्तर रुपये रेट से मिलेगा और चेन्नई में नौ सौ पैंसठ रुपये पचास पैसे प्रति सिलेंडर के दाम देने होंगे। वहीं उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में नौ सौ सत्तासी रुपये पचास पैसे प्रति सिलेंडर के दाम आपको देने होंगे। बिहार की राजधानी पटना में LPG सिलेंडर के दाम पचास रुपये बढ़ने के बाद एक हजार रुपये के पार हो गया है। यहाँ नौ सौ अंठानवे रुपये प्रति सिलेंडर से बढ़कर अब दाम दस सौ उनतालीस रुपये पांच पैसे पर आ गया है। लेकिन अब सबसे बड़ा सवाल ये कि पेट्रोल-डीजल के दामों में बढ़ोतरी क्यों होती है? क्या तेल कंपनियों को वाकई में घाटा हो रहा है? क्योंकि एक दिन पहले ही तेल कंपनियों ने थोक में डीजल की खरीदी पर अट्ठाईस रुपए प्रति लीटर तक की बढ़ोतरी की। यह कदम पेट्रोल-डीजल पर हो रहे घाटे को कम करने के लिए उठाया गया। सबसे ज्यादा नुकसान नायरा एनर्जी, जियो, वीपी और शेल जैसे निजी रिटेल डिस्ट्रीब्यूटर को हुआ है। 2008 में सार्वजनिक क्षेत्र यानी पीएसयू रिटेल डीलर्स को कम कीमत पर पेट्रोल और डीजल बेचने के लिए सरकार ने सब्सिडी दी थी, लेकिन प्राइवेट रिटेल डीलर्स को ऐसी योजना से बाहर रखा गया था। रिलायंस इंडस्ट्री लिमिटेड ने अपने फ्यूल लीडर्स को डीजल सप्लाई में 50% कटौती के लिए कहा है। ऐसा इसलिए क्योंकि कंपनी को इसकी बिक्री पर 10 से 12 रुपए प्रति लीटर का घाटा हो रहा है, ऐसा कंपनी का कहना है। तो क्या तेल कंपनियों को वाकई में घाटा हो रहा है, ये समझते हैं। अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कच्चे तेल की कीमत 100 डॉलर प्रति बैरल के करीब पहुंचे हुए हैं। कच्चा तेल 30 डॉलर प्रति बैरल से ज्यादा महंगा हो गया है। इसके चलते थोक खरीदारों के लिए डीजल महंगा हो गया है। अब आपको ये समझाते हैं कि डीजल पेट्रोल की कीमतें किन चार कारकों पर निर्भर करती है। कच्चे तेल की कीमत रुपये के मुकाबले अमेरिकी डॉलर की कीमतों पर निर्भर करती है। केंद्र और राज्य सरकारों द्वारा वसूला जाने वाला टैक्स पर निर्भर करती है। देश में फ्यूल की मांग पर भी निर्भर करती है।
लेकिन सरकार अगर एक्साइज ड्यूटी में कटौती करती है तो इससे लोगों को राहत हो सकती है। एक्सपर्ट का मानना है कि महंगाई को काबू में करने के लिए सरकार पेट्रोल-डीजल पर लगने वाले टैक्स एक्साइज ड्यूटी को कटौती कर सकती है। केंद्र सरकार ने कोरोना की पहली लहर में दो बार में पेट्रोल-डीजल पर लगने वाली एक्साइज ड्यूटी में पंद्रह रुपये प्रति लीटर की बढ़ोतरी की थी। हालांकि इसके बाद तीन नवंबर को Petrol पर पांच रुपये और डीजल पर दस रुपये प्रति लीटर एक्साइज ड्यूटी की कटौती की गई थी। अब समझते हैं कि कैसे तय होता है पेट्रोल-डीजल की कीमतें। जून 2010 तक सरकार Petrol की कीमत निर्धारित करती थी और हर 15 दिन में इसे बदला जाता था। 26 जून 2010 के बाद सरकार ने Petrol की कीमतों का निर्धारण ऑयल कंपनियों के ऊपर छोड़ दिया। इस तरह अक्टूबर 2014 तक डीजल की कीमतें भी सरकार निर्धारित करती थी, लेकिन 19 अक्टूबर 2014 से सरकार ने ये काम भी ऑयल कंपनियों को सौंप दिया। अभी ऑयल कंपनियां अंतर्राष्ट्रीय मार्केट में कच्चे तेल की कीमत, एक्साइज रेट और टैक्स, पेट्रोल-डीजल के ट्रांसपोर्टेशन का खर्च और बाकी कई चीजों को ध्यान में रखते हुए रोजाना पेट्रोल-डीजल की कीमत निर्धारित करती है। और इसके बाद से अब प्राइवेट कंपनियां, जो तेल कंपनियां हैं, वो इन कीमतों को निर्धारित करती है। तो ये उनके हिसाब से बढ़ता है कि कितने उनके बढ़ाना है और कितने इस पे कटौती करनी है। हालांकि इस बार डबल झटका आम आदमी के लिए जरूर है, क्योंकि पेट्रोल-डीजल के साथ LPG सिलेंडर के दाम भी बढ़ गए हैं। आप देखते रहिए News Tak.